हेलो सर, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ शिक्षक भर्ती कितनी आने वाली है और दोस्तों आपका यूपी टेट का रिजल्ट कब तक आएगा और कॉमन नंबर कितने बढ़ेंगे, जो कि दोस्तों सारा इन्फॉर्मेशन हमने इकट्ठा किया है, तो हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखना। अगर हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। दोस्तों आपको पता है कि अपने उत्तर प्रदेश में दो दो बार वैकेंसी आ चुकी है, एक अड़सठ हज़ार पाँच सौ और एक उनहत्तर हज़ार, जो कि दोस्तों शिक्षा मित्र को बर्खास्त करके उसी पद को जो है फिर से निकाला गया है और सुपर टेट के माध्यम से सबको भर्ती किया गया है। बाकी दोस्तों अभी अभी तक जो है जो वैकेंसी आने की बात है, नई वैकेंसी, योगी सरकार ने पिछले साल अपने पाँच वर्षीय काल में एक भी वैकेंसी नहीं निकाली है शिक्षक भर्ती के नाम से। जो पुरानी वैकेंसी थी उसी को जो है फिर से रिक्रूटमेंट किया है, उसी को फिर से अपने जगह पे व्यवस्थित किया है। तो नई वैकेंसी के लिए दोस्तों मैं बताऊं, यहाँ पर सत्रह हज़ार के बारे में बात करी गई थी इलेक्शन से पहले कि सत्रह हज़ार वैकेंसी हम आएंगे तो करेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ बताऊँ यहाँ पर अभी आपको कि संतानवे हज़ार के आसपास करीब पद खाली हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पर शिक्षा विभाग द्वारा लगातार बताया गया है कि वैकेंसी खाली नहीं है। कई बार ऐसा सतीश द्विवेदी द्वारा बताया गया था कि अभी जो है वैकेंसी खाली नहीं है, बच्चे के हिसाब से टीचर अधिक हो गए हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप, आप कई प्राथमिक विद्यालय जाओगे, अब देखोगे कई बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स में, वहाँ पर एक टीचर पे जो है कम से कम सौ से डेढ़ सौ बच्चे पढ़ते हैं एक टीचर पर। इतनी जो है वहाँ पे प्रॉब्लम है, समस्या है, लेकिन जानबूझ करके गुमराह किया जाता है। वैकेंसी को लेकर दोस्तों मैं बिल्कुल आश्वस्त हूँ कि वैकेंसी बहुत ज़रूरी है और बहुत बड़े नंबर पर वैकेंसी जो है सरकार को निकालनी चाहिए। मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पर कि कितनी वैकेंसी आ सकती है और कितनी आनी चाहिए, तो दोस्तों जहाँ तक मेरा मानना है कि यहाँ तक सत्रह हज़ार की बात करी जा रही है, इसमें कम से कम पचास से पचपन हज़ार पद जो है निकलने की संभावना है, क्योंकि उस टाइम सरकार के पास उतना डाटा नहीं था और सरकार इलेक्शन में बिजी थी और जीतना है कि हारना है, कई तरह की बातें उनके दिमाग में चल रही थी, तो अभी उस पर क्लियर नहीं हो पा रहा था। लेकिन फ़िलहाल अभी सब कुछ सामने दिख रहा है। अभी सरकार से जाकर एक ज्ञापन देना पड़ेगा और कुछ मेहनत करना पड़ेगा जिससे कि हमारी मांग जो है पूरी हो सकेगी। पचास हज़ार के आसपास अगर वैकेंसी आएगी तभी सबका कल्याण होगा। सत्रह हज़ार दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है, एक तरह से समझ लो मुट्ठी भर की जो है जॉब मिलेगी, मुट्ठी भर की जॉब है, इतना हाई कंपटीशन जाएगा। हाँ ये बात अलग है कि जॉब जो पढ़ेगा उसको मिलेगा, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर सबका कल्याण नहीं होने वाला है, कुछ ही वर्ग का जो अच्छे लेवल पे हैं उनका ही कल्याण होने वाला है। तो मेरा मानना ये है कि कम से कम गवर्नमेंट को पचास से पचपन हज़ार तक के जो है पद निकालने चाहिए, क्योंकि अभी तक योगी सरकार ने एक भी वैकेंसी नहीं निकाली है शिक्षक भर्ती के नाम से। वही पुराने पद थे जो शिक्षा मित्र थे उन्हीं को हटा करके फिर से उस उस पद को फिर से दोबारा निकाला था, जिसमें बीटीसी के, बीएड के और कुछ शिक्षा मित्र के भाई बंधु सब लोग उसमें भर्ती हुए हैं। बाकी अभी कम से कम लाखों की संख्या में शिक्षा मित्र जो है अभी बेरोजगार हैं, बीटीसी बेरोजगार है, बीएड बेरोजगार है। तो सब सरकार से रिक्वेस्ट है कि जो है जितनी जल्दी हो सके दो तीन महीने के अंदर पचास हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती करने की कृपा करें। दोस्तों वहाँ पर जब मैं पूछा उनसे, सर शिक्षक भर्ती कितनी आ रही है, वैकेंसी कितनी आ रही है, उन्होंने साफ साफ कह दिया कभी इसके बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऊपर से शासन से जब भी कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। अभी जो है हमने पूछा सर सत्तर हज़ार के बारे में बात करी गई थी, बोला कि अभी तो ऑफिशियल इसके बारे में कोई नोटिस नहीं जारी की गई है, ऑफिशियल बात होगी तो आपको पता चल जाएगा, ये सिर्फ कहा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर अभी ऑफिशियल नोटिस जारी होगी पीएनपी द्वारा, अभी फ़िलहाल जब वैकेंसी आने होगी तो। और दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पर यूपी टेट रिजल्ट को लेकर के मैंने बात किया है कि सर यूपी टेट का रिजल्ट कब तक जारी होगा, तो उन्होंने कहा है कि यूपी टेट का रिजल्ट आपका 25 से लेकर के 28 तक जो है आपका रिजल्ट आ जाएगा। और आंसर की को मैंने पूछा कि आंसर की जारी किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा रिवाइज्ड, तो उन्होंने दोस्तों बताया है कि इसके बारे में जो है आपको पता चलेगा, अभी इसके बारे में काम चल रहा है, सब कुछ व्यवस्थित रहा तो आंसर की भी जारी करेंगे। और दोस्तों कॉमन नंबर के मैंने पूछा कॉमन नंबर कितने बढ़ने वाले हैं, तो दोस्तों जो मेरा अनुमान है मैं बता दूं आपको, तीन से मिनिमम तीन नंबर और मैक्सिमम पाँच नंबर ये कॉमन नंबर बढ़ने वाले हैं। वहाँ से मुझे कुछ भी इन्फॉर्मेशन हाथ नहीं लगा, उन्होंने कोई एग्जैक्ट नहीं बताया क्योंकि उनके दिमाग में ये बातें तुरंत जो है रिमेंबर रिमेंबर नहीं होता। तो वो जो है उन्होंने बताया कि अभी इस पर वर्क चल रहा है, आपको जल्द रिजल्ट देखने को मिलेगा, नोटिस आपको मिलेगी तो सब कुछ आएगा। एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दोस्तों वहाँ से नहीं दिया गया है, बस ये दे दिया गया है कि हाँ रिजल्ट इतने तक आएगा, इतने कॉमन नंबर बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे इसके बारे में कुछ ही नहीं बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ये रिजल्ट आएगा, सब कुछ कंप्लीट होगा, तो फिर आपकी वैकेंसी के बारे में सोचा जाएगा। और आप लोग तो प्रिपरेशन कर ही रहे हो, बहुत सारे कोचिंग सेंटर वगैरह, बहुत आप लोग ने कोर्स परचेज कर लिया है, तैयारी चल रही है, तो आप लोग तैयारी करते रहिए। Best of luck for your future. और बहुत जल्द वैकेंसी आने वाली है और वैकेंसी आएगी, अच्छे नंबरों से वैकेंसी आएगी, पचास हज़ार प्लस वैकेंसी आएगी। और बस कोशिश यही करनी है कि जल्दी से ज्ञापन देना है, जो कि शिक्षा के क्षेत्र में जो बीटीसी वर्क में जो लीडर वर्क करते हैं, नेता हैं, उन उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सके सरकार को ज्ञापन दीजिए, क्योंकि अभी तो मंत्री परिषद गठन होना है, अभी इनका जो है प्लानिंग चल रही है सब कुछ, तो उस पर शपथ ग्रहण के बाद सब कुछ ये सब काम हो सकेगा। फिलहाल अभी सिर्फ उम्मीद ही करिए, पढ़ाई जारी रखिए, बाकी सिर्फ जो भी होगा भविष्य में ज़रूर होगा, हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताते रहेंगे। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो सब्सक्राइब वाले बेल को प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी कोई अपडेट आएगी हम आपको ज़रूर बताते रहेंगे। नमस्कार।